जय हिन दोस्तों मैं आपका दोस्त राधे शाम भाउसा तो एक चोटा सा स्टेन क्लीनिंग का विड़ो है बट साड़ी सेंसिट्व है दोस्तों बहुत ज्यादा सेंसिट्वी साड़ी है तो इसके उपर जो स्टेन है न वो मुझे रिमूव करना है पहरों तो आप यह साड़ और इसके उपर जो स्टें है ये दिखी जैङए ये पूरा फूल स्टेन है देखिजिए ये स्टेन है इह स्टेन है और इस्टेन है दोस्तों तो इसको करेंगे clean और यह जो दिख रहे हैं आपको यह अब भी थोड़ा सा गीला हुआ है मेरे हाथों में तो यह गीला है तो यह जो यह जो करें है क्लीन करणी है तो चलो इसको करते ही clean और वरक भी नाजूख है इसमें यहाँ पे भी स्टेन है यह पूरा पॉर्शन जो है न यह स्टेन का है जोस्तों यह मैंने आयफ़ी लिक्विड डाला है और आयब भी लिक्विड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी ऑनलाइन बाय लिंक है तो जाके चेक कर सकते हैं और यह लिक्विड अमोनिया है और इसमें थोड़ा सा हार्ड एक सोडियम बाय कार्बोनेट भी मिक्स है इसी वज़े से इसका ज्ञाब हो रहा है दो जो है और गीला होने के बाद में तो बिल्कुल भी नहीं दिखेतेगा दोस्तों यह स्टेन तो दोस्तों यह स्टेन निकल गया जैसा मुझे लग रहा है बट ये साड़ी जब मैं हाइड़ो से निकालूंगा इसको हाइड रहे n profiles को सुखा Ub constituents तो न मैं आपको यह सको पूरी साड़ी सुखाने के बाद मैं आपको दिखाना दोस्तों तो सुखने तो बने रही है यह स्पडू रह yn लिटक तो नहीं रहा है यह दिख नहीं रहा है स्टेंड बत गेला उने के बाद में दिखता भी नहीं है और एम ऊपने के बाद मैं समझ में आएगा कि गया है नहीं गया है तो बस दोस्तों बने रही है इस टूड़े में मैं आपको यह पूरी सारी ड्राइए करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ इंपोर्टन लॉन्डरी के जो प्रोड़क्ट होते हैं जो मैं आउनलाइन मंगवाता हूँ या मेरे नॉलेज में है कि यह सब के लिए यूसफूल होंगे तो उसकी आउनलाइन पाइलिंग हमेशा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ तो चाके आप बाई कर सकते हैं चेक कर सकते हैं और बाई कर सकते हैं जय हिंद वंदे मातर जय स्त्री राम धन्यवाद दोस्तों